बिहार में सराबंदी के बाद भी सराब माफिया अपना धंदा चलाने से बाज नहीं आ रहे हैं आज का ताजा मामलाब भोजपुर जिले की है पुलिश नेक वार फिर अवायद विदेसी सराब से लदे ट्रक को बढ़ामत कर सराब माफियाओं में खलबली मचा दी है दरसल भोजपुर उत्पाज विभाग को सुचरा मिली थी कि हारियाना से विदेसी सराब से लदा ट्रक सराब माफिया तसकरी के लिए भोजपुर के रास्ते कहीं लेकर जा रहे हैं तुरंत उद्वाजभा की टीम ने कोई लवर थानाचितर के बवूरा में ट्रक की तलासी ली तो उसमें 474 काटून सराब बरामद हुआ और ट्रक से एक ड्राइवर और खलासी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिस के पुष्टास के करम में गिरफतार वेक्ति राजिंद्र कुमार वा भावर लाल कुमार ने बताये कि बवूरा में किसी वेक्ति के घर सराब पहुचा ना थो वेक्ति कौन है पुलिस चानवीर में जूटी हुई है वही इतनी सराब इस लोग सभाचुराओं में कई जीलों को पार करते हुए आरा पहुंची लोगों के बीच चर्चा का विशय बना हुआ है काटून से साड़े 11,000 सराब की वोतल को पुलिस ने बड़ा मत किया है कोई लबर से रुपेश कुमार के साथ तारकेश्वर परसाथ पुड़े विहार ने उच भाजपूर के आसपास में इसकी सुचना मिल दें कि हम लोगों के ज़रा उत्पाजी भाग ये सारे की ज़रा जाय काट के नेकिंद में ये सारे अस्तलबत रखों की तलासी लेने के क्रम में पाया गया एक ये गाड़ी अधी शपरा के लिए आरा इसकी से निकलने वाली इसको गाड़ कर नमर हमनों को कुछ दा प्राप को चुका था उसी सिती में इस गाड़ी को हम लोगोंने तरीच बवुरा से दो पिलोटर आगे इस जाड़ी को हम लोगों रोग कर सच किया नहीं अस्तलबत सच करने के बाद उस गाड़ी में से राजिंदर कुमार ड्राइबर और भवर लाल दोनों की रफ्टार किया गया इस राड़ी में सच के दवरान पाया गया कि चार्ट सो चोहतर काटूंग विदेशी सरा बरामत किया गया